हेलो दोस्तों, मेरा नाम अमित, आप देख रहे हैं अमित मोबाइल इंस्टीट्यूट। तो फ्रेंड, आज के इस वीडियो में हमारे पास है redmi nine power जो कि फुल्ली डेड है। यहाँ पर हमने न्यू बैटरी भी डालकर देख लिया, फिर भी ये प्रॉब्लम सॉर्ट आउट नहीं हुआ है। यहाँ पर redmi nine power और poco M three दोनों सेम मदरबोर्ड है, तो सेम तरीके से हम इसको रिपेयर कर सकते हैं। तो मैं आप देख सकते हो यहाँ पर पावर बटन प्रेस कर रहा हूँ, फिर भी ये ऑन नहीं हो रहा है। साथ ही साथ यहाँ पर जैसे ही हम डी सी आई चार्जर को कनेक्ट कर रहे हैं तो कोई भी एम्पियर यहाँ पर ले नहीं रहा है। तो मैं आपको दिखा देता हूँ कि आई चार्जर के अंदर कितना एम्पियर ले रहा है। देख सकते हैं फ्रेंड, जीरो जीरो एम्पियर यहाँ पर ले रहा है। यहाँ पर चार्जिंग हमने कनेक्ट कर रखा है और ये redmi nine power है, फुल्ली डेड हो गया है। चलते चलते अचानक से कस्टमर का कहना है ये बंद हो गया, फिर दोबारा से ये ऑन नहीं हुआ। तो मैं अभी डीसी मशीन पर यानी कि डीसी मशीन पर ऐसा कनेक्ट करके देख लेता हूँ। कनेक्ट करने से पहले मैं आपको दिखा देता हूँ इसकी रीडिंग अभी क्या आ रही है, कनेक्ट करने पर और पावर बटन प्रेस करने पर क्या रीडिंग आएगी। ठीक है फ्रेंड, इन दोनों से हमें अंदाज़ा लगेगा आखिर प्रॉब्लम कहाँ हो सकता है। तो फाइनली आप देख सकते हैं यहाँ पर जैसे ही कनेक्ट किया छिहत्तर एम्पियर जीरो पॉइंट छिहत्तर लिया, पावर बटन प्रेस करने पर नाइन्टी टू चला गया, यानी बानवे चला गया यहाँ पे। ठीक है फ्रेंड, तो डीसी मशीन पर भी रीडिंग आपको हमने दिखा दिया है, ये पूरी तरीके से डेड है, ये ऑन भी नहीं होगा। तो अभी हम इसको ओपन कर लेते हैं, बैटरी को रिमूव करेंगे यहाँ से और इसके मदरबोर्ड को हम बाहर कर लेते हैं। तो वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर पहली बार हो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना ताकि इसी तरीके से और भी मोबाइल रिपेयरिंग से रिलेटेड वीडियोस आप तक पहुंचती रहे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मदरबोर्ड से हम रिमूव कर लेंगे, यानी फ्रेम से हम अपना मदरबोर्ड को निकाल लेते हैं। तो आप देख सकते हैं ये मदरबोर्ड बिल्कुल भी फ्रेश है, कोई भी डैमेज नहीं है कहीं भी। ठीक है, तो यहाँ पर जो A P T I C का होता है, अस्सी परसेंट तो A P T I C से प्रॉब्लम आती है। तो अस्सी परसेंट जो A P T I C का क्यों प्रॉब्लम आती है उसके बारे में सबसे पहले जानेंगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर A P T I C हमारी लगी हुई है इस बॉक्स के नीचे, एक कॉयल और दो कैपेसिटर के साथ में। ठीक है, तो इसकी लाइन कहाँ कहाँ जाती है, इसमें क्यों हो सकता है ये डेड, क्या प्रॉब्लम हो सकती है, तो ये देख सकते हैं। A P T I C का जो ये वाला पॉइंट है, ये देखिए हमारे network section two G P A के साथ कनेक्टेड है। ठीक है, इसमें से एक ऐसा पॉइंट होगा और हर एक सेक्शन में कनेक्ट होगा। अभी ये वाला पॉइंट आप देख सकते हैं कहाँ से कहाँ गया, पावर आईसी से लेकर के, और इधर की तरफ अगर देखें तो ये हमारा डब्ल्यू टी आर और सारी नेटवर्क सेक्शन में भी जा रहा है, प्लस पावर आईसी में भी जा रहा है ये वाला पॉइंट। ठीक है, अभी मैं आपको एक ऐसा पॉइंट दिखाऊंगा जो हर एक सेक्शन में गया रहेगा। अभी ये तो हमारा यहाँ गया है और ये वाला ये वाला तो अभी हमने जस्ट देख लिया यहाँ से ये चीज़। तो अभी अगला पॉइंट को हम देखेंगे। ये वाली पॉइंट हमारा देख सकते हैं, ये सी पी यू, ये वाली पॉइंट की बात करते हैं फ्रेंड। इस वाली इस वाली पॉइंट अगर यहाँ पर ज़रा भी ड्राई हो जाता है, डिस्कनेक्ट हो जाता है, फ़ोन पूरी तरीके से यहाँ पर डेड होना कंपलसरी है। आप देख सकते हैं C P U, M M C कोई भी आई सी नहीं है जो इससे होकर के नहीं गुजरा हो। तो यही ड्राई होने के कारण ही हमारा फ़ोन अभी इस टाइम पूरी तरीके से डेड हुआ है। डेड मतलब ना तो चार्जिंग ले रहा है, ना ही पावर बटन में प्रेस हो रहा, कुछ भी नहीं हो रहा। तो ऐसे में सिंपल से अस्सी परसेंट का जो समाधान है Redmi nine Power और Poco M three के अंदर, सबसे पहले हम इस शील्ड को उठाएंगे। उठाने के बाद फिर हम इसको आगे के स्टेप को समझते हैं। तो हम आ चुके हैं माइक्रोस्कोप के ऊपर। अभी देख सकते हैं ये रहा हमारा कैपेसिटर, दोनों दोनों तरफ कैपेसिटर होगा, ऊपर की तरफ हमारा कॉयल लगा हुआ है, ठीक है। और यहीं पर हमारा ए पी टी ऐसी छोटा सा है बीच में, आप देख सकते हैं ये हमारी ए पी टी ऐसी है। उससे पहले हमें यहाँ पर देखना रहेगा रीडिंग कि कहीं हमारा कॉयल वगैरह का शॉर्ट रहेगा तो भी यहाँ पर हमारा फ़ोन डेड हो जाएगा। तो हमारे सारे के सारे जो रीडिंग है ओके आए, किसी में कोई प्रॉब्लम नहीं दिखा कि हमारा आ, कोई कैपेसिटर शॉर्ट हो गया, इसकी वजह से हमारा सेक्शन ही पूरा शॉर्ट करके यहाँ पर ऑफ हो गया है फ़ोन। तो कोई भी कैपेसिटर यहाँ पर शॉर्ट नहीं है, तो इसका मतलब हमारा A P T I C dry हो चुका है। तो सबसे पहला स्टेप, अस्सी परसेंट जितने भी फ़ोन रिपेयर होते हैं Redmi nine Power के dead solution में, आपने कई सारी वीडियोस देख रखे होंगे या फिर कहीं भी देखा होगा इस तरीके से शॉर्ट आउट होता है। तो सबसे पहले ये ड्राई हो जाता है, तो इस पर हम हल्का सा पेस्ट डालकर इसको मूव करेंगे, ठीक है। बहुत मामूली सा मूव करना है फ्रेंड, और फिर वापस अपनी जगह पे आ जाना ताकि जो पॉइंट इसका डिस्कनेक्ट हो गया है नीचे की तरफ से वो वापस से कनेक्ट हो जाए और हमारी सारी की सारी सप्लाइयाँ जैसे ही कंप्लीट होगी हमारा फ़ोन ऑन हो जाना चाहिए, ठीक है। तो पहले स्टेप में अगर आपका मदरबोर्ड बिल्कुल फ्रेश आता है तो ये वाला स्टेप Poco M three और Redmi nine Power के अंदर ये ज़रूर से आप ट्राई कर लेना, क्योंकि ये दोनों मदरबोर्ड सेम होते हैं, ठीक है। मैं बार बार बता रहा हूँ। तो इस तरीके से हमने इसको हल्का सा मूव कराया और अपनी जगह वापस फिक्स कर दिया है।
ठीक है फ्रेंड, तो अभी इसको थोड़ा सा मदरबोर्ड ठंडा हो लेने देते हैं और साथ ही साथ मैं अपने इसको फ्रेम के अंदर फिट करते हैं। फिट करके हम चेक करेंगे इसके अंदर ये डेड जो था वो समाधान हो पाया या नहीं हो पाया। तो हम अभी फिक्स कर लेते हैं, मदरबोर्ड को ठंडा हो लेने देते हैं। तो ये हमारी ओजी वाली बैटरी है कंपनी के साथ वाली, तो हम इसको साइड रखेंगे। अब ये रही बैटरी हमारे मार्केट की, जो कि अभी न्यू बैटरी जस्ट हमने लाया और यहाँ पर कनेक्ट करके इसको ऑन करने की कोशिश करेंगे। तो उससे पहले हम आई चार्जर पे कनेक्ट कर लेते हैं और देख लेते हैं कि ये ऑन होता है या नहीं होता है, या एम्पियर कितना कंज्यूम कर रहा है। तो फाइनली आप देख सकते हैं फ्रेंड, हमारा फ़ोन ऑन हो गया। चार्जिंग यहाँ पर थर्टी सिक्स परसेंट दिखाई दे रहा है। अब इसको पावर बटन प्रेस करके हम इसको ऑन करने की कोशिश करेंगे तो एम आई लोगो आ चुका है। अभी हमें देखना है ये फ़ोन पूरी तरीके से ऑन हो रहा है या बीच में अटक रहा है या कोई और इशू हो रही है। उससे पहले हम देख लेंगे, यहाँ पर एम्पियर देख सकते हैं वन पॉइंट टू कंज्यूम कर रहा है, इसका मतलब चार्जिंग लेना स्टार्ट कर दिया है, फ़ोन ऑन भी हो गया है। ठीक है, अब ये फ़ोन पूरी तरीके से ऑन हो जाए तो क्लियर हो गया। A P T I C dry होने की वजह से ये प्रॉब्लम आई थी। हमने समझा दिया कि A P T I C का सप्लाई कहाँ कहाँ जाता है, तो इसी वजह से ये डेड होता है। ज़्यादातर लोग A P T I C simple से बता देते हैं, ऐसे हीट कर देना, ऐसे रिवॉल्व कर, ऐसा कर देना, मूव करा के छोड़ दो और ईजिली ऑन हो जाएगा। उसका मेन रीज़न यही हमने समझाने की कोशिश करा, क्योंकि वो सारे सेक्शन से होकर के उसकी सप्लाई गई होती है A P T I C का, तभी जाकर वो फ़ोन डेड हो जाता है। ठीक है, तो इस तरीके से इसको सॉर्ट आउट कर सकते हैं। बोर्नियो की स्कीमेटिक भी हमने डिटेल में आपको समझाया, तो ये आपको उम्मीद करता हूँ समझ जरूर से आया होगा। तो वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर पहली बार चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना, ताकि इसी तरीके से और भी मोबाइल रिपेयरिंग से रिलेटेड वीडियोस आप तक पहुँचती रहे। तो चलिए मिलते हैं किसी नई वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।